ओम शांति। 31 दिसंबर 2021 की साकार मुरली से होमवर्क। आज रूहानी उस्ताद हमें शिक्षा दे रहे हैं, विश्व का मालिक बनना है तो पवित्र बनना और बनाना, ये शुभ कार्य करो। तो Aaj ki Murli se स्वमान लेंगे, मैं पवित्र आत्मा हूँ। Aaj ki Murli se गुण लेंगे खुशी का और चिंतन करेंगे जो बाप ने आशीर्वाद दी है, जितना याद करेंगे उतना सुख मिलता है। इसका भाव क्या है? पवित्र बनने की Aaj ki Murli में जो विधि बताई है, पहली विधि बताई है पवित्र बनना है तो हमें सबसे पहले अपने आप को देखना है कि मैं आत्मा स्वयं ही स्वयं के संकल्पों को कितना शुद्ध रखती हूँ। जितना हम अंदर से शुद्ध होंगे उतना हर्षित रहेंगे, उड़ती कला रहेगी और संतुष्ट रहेंगे। और पवित्र रहने की विधि बताई है देही अभिमानी स्थिति। तो देही अभिमानी बनने के लिए Aaj ki Murli में बाबा ने कहा कि देही अभिमानी बनना है तो एक मैं होता है देह अभिमान का और एक मैं होता है आत्म अभिमानी का। तो Aaj ki Murli में बाबा ने कहा आत्मा को रियलाइज करो, आत्मा बिंदु है, आत्मा 84 जन्म लेती है, आत्मा में ही 84 जन्मों का पाठ है, आत्मा अविनाशी है। इस पाठ को जैसे ही हम पक्का करते जाएंगे उतना ही देही अभिमानी होते जाएंगे और आत्मा के कर्म श्रेष्ठ अर्थात पवित्र होते जाएंगे। दूसरी विधि बताई है देही अभिमानी बनने की कि हमें कर्म योगी बनना है। तो कर्म योगी बनने के लिए आज बाबा ने कहा जैसे आप दुकान पर बैठे हो या ऑफिस में बैठे हो तो कछुए की मिसाल देते हुए कहा जब भी समय मिले अपने को आत्मा निश्चय कर बाप को याद करो, ये आदत पक्की हो जाए तो कर्म योगी बनना अर्थात निरंतर योगी बनना, उसके लिए हर कर्म निमित्त भाव से और साक्षी दृष्टा होकर के करेंगे तो हमारा हर कर्म भी श्रेष्ठ होगा। तीसरी विधि बताई पवित्र बनने के लिए निश्चय की कि हमें बाप के साथ पूरा लव रखना है। तो ये निश्चय रहे कि बाबा हमें पढ़ाते हैं, बाबा हमारी पालना करते हैं, बाबा हमें स्नेह से, प्यार से, नम्रता से समझाते हैं, बाबा से हमें पूरा पूरा वर्षा मिलता है, हमें माला का दाना बनाते हैं, बाबा ही हमें विश्व का मालिक बनाते हैं। जैसे जहाँ प्राप्ति होती है वहाँ स्नेह स्वतः ही हो जाता है। तो इस तरह बाप से जितना लव होगा तो बाप के संस्कार आत्मा में आते जाएंगे तो आत्मा पवित्र होती जाएगी। इसके साथ बाबा ने पवित्रता के लिए बताया मायावी संग से अपनी संभाल करनी है। उसके लिए आज हम श्रीमत पर अटेंशन देंगे। बाबा की श्रीमत है कंबाइंड होकर व्यवहार में आओ।
बाबा मेरा साथी है और मैं साक्षी हूँ, तो किसी भी बात का प्रभाव नहीं आएगा। दूसरी विधि बताई कि हमें कैसे मायावी संग से अपनी संभाल करनी है, अपने सतोगुणी पाठ के ऊपर अटेंशन देना है। जैसे खुशी का गुण है, इसके लिए आज हम अटेंशन देंगे। अपने मन को निर्मल रखेंगे, कर्म से सुखदाई बनेंगे, बुद्धि को शीतल रखेंगे। इस स्मृति में रहेंगे तो हम भी खुश रहेंगे और दूसरों को भी खुश रख पाएंगे। और याद से सुख मिलता है, इसका मतलब है याद से हमें श्रीमत याद रहती है, हर कर्म श्रेष्ठ होता है, तो हमें यहाँ भी सुख मिलता है तो भविष्य में भी सुख मिलता है। तो इन बातों को Aaj ki Murli se हम धारणा में लेंगे। ओम शांति।